Everyone, welcome to my Amar Sayar Academy. This is Himanshu. आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं एक और Pharmacist की वैकेंसी के बारे में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं ओडिशा Staff Selection Commission में ये वैकेंसी आई है। हर स्टेट में एक Staff Selection Commission होता है। जैसे कि अगर आप राजस्थान से हैं तो आरपीएससी होता है, गुजरात से है तो जीपीएससी है। वैसे ही ओडिशा Staff Selection Commission में वैकेंसी आई है Pharmacist की। क्या वैकेंसी है पूरी डिटेल में बात करेंगे। उसी के साथ सबसे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन इसके देख लेते हैं। स्टार्ट डेट मतलब कि 10 तारीख से इसके फॉर्म जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। क्लोजिंग डेट जो है वो 11/1/2022 तक इसकी क्लोजिंग डेट है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये याद रखने के लायक। अब सेकंड थिंग मैं आपको बताऊंगा किस हिसाब से इसका फॉर्म भरना है। Official Website पे भी हम जाएंगे। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना ना भूलें। और जैसे कि आप जानते हैं हमारे चैनल पर आपको Pharmacist रिगार्डिंग जितनी भी आपकी छोटी बड़ी सेंट्रल गवर्नमेंट की, स्टेट गवर्नमेंट की, अलग अलग स्टेट की, हर स्टेट की Pharmacist की वैकेंसी के बारे में हम डिस्कस करते हैं। और देखिए हमारा एक ही मोटो है कि जितने भी Pharmacist स्टूडेंट हैं, चाहे वो B pharm, D pharm, future में वो Pharmacist की जॉब करना चाहते हैं, तो देखिए कई बार क्या होता है कि स्टूडेंट जब वैकेंसी आती है, परमानेंट वैकेंसी आती है, तो उनको मेरा एक सजेशन रहता है कि जितने भी आपके कॉन्ट्रैक्ट बेस में जो भी वैकेंसी आए, एक बार आप ज्वाइन कर लीजिए अगर आप फ्यूचर में Pharmacist बनना चाहते हैं, ताकि जब आपको मेन परमानेंट वैकेंसी में जो एक्सपीरियंस है वो उस समय आपको जो कोई दिक्कत नहीं आए, आप इजीली उस फॉर्म को भर सकें और क्वालिफाई होकर एक परमानेंट Government Job जो है वो ले सकें एज ए Pharmacist. चलिए बात कर रहे हैं इस वैकेंसी के बारे में। ग्रुप सी ग्रुप डी की ये वैकेंसी है। हम बात कर रहे हैं Pharmacist की वैकेंसी के बारे में। तो जैसे ये पीडीएफ को आप स्क्रॉल करेंगे नीचे की तरफ, तो यहाँ पे 8 नंबर पे आपको Pharmacist की वैकेंसी दिखेगी। देखिए ये पीडीएफ की लिंक जो है वो मैं हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप इसको एक क्लिक पे डाउनलोड करके अच्छे से इजीली तरीके से पढ़ सकते हैं। दो Pharmacist की वैकेंसी है, ठीक है। आ, दो आ, लिखा हुआ है टू डब्ल्यू। डब्ल्यू का मतलब यहाँ पे ये है कि ये वैकेंसी जो है you are unreserved out of which woman, मतलब कि जो वुमन है उनके लिए वैकेंसी जो है स्पेशली Pharmacist के लिए है, ठीक है। अब बात आती है यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज एलिजिबिलिटी देखिए 18 से लेकर 32 साल के बीच में जो Pharmacist है वो सब यहाँ पे एलिजिबल है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे देखिए इसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो है वो क्या रह सकती है। तो Pharmacist 8 नंबर पे देखिए, high secondary H S C with diploma in pharmacy from recognised university. बस इतना ही मांगा है कि आप ट्वेल्थ साइंस से पास आउट है और आपके पास डी फार्मा होना चाहिए, तो डी फार्म होना चाहिए। इसके बाद मतलब बी फार्म वाले कैंडिडेट भी ऑटोमेटिकली एलिजिबल है। लेवल 7 की ये पोस्ट है। देखिए इसमें जो ग्रेड पे मिलेगा आपको एज ए परमानेंट की पोस्ट की तरह मिलेगा, बट ये है कॉन्ट्रैक्ट पे, ताकि जब भी फ्यूचर में मेरे हिसाब से जिस हिसाब से इनको प्रेफरेंस मिल सकती है इस हिसाब से ये वैकेंसी है। अब सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है सर कि उड़ीसा में आई है तो किस हिसाब से यह रहेगा, कोई भी स्टूडेंट कैसे भर पाएगा, हाउ टू अप्लाई में हम जाएंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे, देखिए आपको ये Official Website दिख रही है।
ओडिशा Staff Selection Commission की ये Official Website है। इधर जाके आप अप्लाई ऑनलाइन में क्लिक करेंगे तो जो भी आपकी एडवर्टीजमेंट है ये फार्मासिस्ट रिगार्डिंग, इसके ऊपर आप जो है सबसे पहले, आजकल जैसे ही हम ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं इजीली, है ना, पहले हमको रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, उसके बाद में हम इसको फॉर्म को कंटिन्यू कर सकते हैं। ये एडवर्टीजमेंट में आप क्लिक करेंगे, सेकंड नंबर की जो एडवर्टीजमेंट है उसी के बारे में हम बात कर रहे हैं। अब यहाँ पे बात आती है कि सर आ, इसकी एलिजिबिलिटी के बारे में हमने बात कर ली। जनरल एलिजिबिलिटी में क्या है, देखिए कैंडिडेट मस्ट ऑफ इंडिया का होना चाहिए और उसको speak, read and write Odia, मतलब ओडिया की जो लैंग्वेज है वो बोलनी आनी चाहिए, लिखनी आनी चाहिए और पढ़नी आनी चाहिए। बाकी सब सारी चीजें जो है नॉर्मल एज पर लिखी हुई है। मैं पीडीएफ को अटैच कर लूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इसको चेक कर सकते हैं। बाकी रिक्वायरमेंट जो भी उड़ीसा से कैंडिडेट हैं, स्पेशली वुमन कैंडिडेट हैं, उनके लिए बढ़िया अवसर हो सकता है। चलिए, तो कैसा लगा आपको वीडियो जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। ऐसे informative pharmaceutical related news update, vacancy update and many more. Thank you so much, keep watching.